ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको श्रावण सोमवार का महा उपाय बताने जा रहा हूँ। श्रावण मास का यह सोमवार विशेष ही शुभ योग में पड़ रहा है। सावन मास का आखिरी सोमवार है, तो आपको ये उपाय जरूर करने हैं। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी, धन बढ़ेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी, परिवार में खुशहाली रहेगी। सावन मास का महीना भगवान शिव का प्रिय महीना है। सावन मास में प्रतिदिन भगवान शिव की पूजा की जाती है। श्रावण मास में ऐसे कई पर्व आते हैं जिस दिन भगवान शिव की पूजा और माता पार्वती की पूजा करने से हमारे जीवन के सारे दुख दूर हो जाते हैं। शिव पुराण के हिसाब से जो व्यक्ति श्रावण मास में प्रतिदिन भगवान शिव का अभिषेक करते हैं, पूजा करते हैं, माता पार्वती की जो सुहागन महिलाएं पूजा करती हैं, उनके पति पर कभी कोई कष्ट नहीं आता, उनके परिवार में कभी कोई कष्ट नहीं आता। वही सावन सोमवार के व्रत का भी विशेष महत्व होता है। श्रावण मास में जितने भी सोमवार आते हैं, सभी सोमवार को भगवान शिव का पूजन किया जाता है, व्रत रखा जाता है। वही श्रावण मास के जो आखिरी सोमवार हो, उस दिन भगवान शिव की पूजा का विशेष महत्व है। अगर आपने श्रावण के चारों सोमवार का व्रत रखा है तो आप इस दिन उद्यापन भी करें। इस दिन अपनी मनोकामना बोल करके आपको निम्न चीज़ें शिवलिंग पर अर्पण करनी है, इससे आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। सबसे पहला है आपको आटे का दीपक बना के तैयार कर लेना है चौमुखी। साथ ही इत्र लेकर के आना है बाजार से, ग्यारह बेलपत्र और ग्यारह गुलाब के पुष्प, ये सामान आपको ले लेना है। सबसे पहले भगवान शिव जी का आपको अभिषेक करना है। अभिषेक करने के बाद में भगवान को भस्मी अर्पण करेंगे। भस्मी बाजार से मिल जाती है, वहाँ से लेकर के आएँ, भगवान को भस्मी अर्पण करें। जो मनोकामना बोलकर, जो इच्छा बोलकर के आप ये उपाय करेंगे, वह आपकी प्रत्येक इच्छा पूरी हो जाएगी। भस्मी चढ़ाने के बाद में भगवान को एक फल अर्पण करें। उसके बाद में भगवान को आप भांग की जो पत्तियाँ होती हैं हरी वाली, वह भगवान को अर्पण करनी है। उसके बाद भगवान को नारियल अर्पण करें। फिर आपको क्या करना है, ग्यारह गुलाब की पंखुड़ियाँ, जो साबुत पंखुड़ियाँ हैं गुलाब की, एक पुष्प में से आपको तोड़ लेनी है और वह आपको एक पान के पत्ते पर रख करके शिवलिंग पर अर्पण कर देनी है। उसके बाद एक एक बेलपत्र और एक एक गुलाब का पुष्प शिवलिंग पर अर्पण करते जाना है, ओम नमः शिवाय का पाठ करते हुए। उसके बाद में आपको इत्र अर्पण करना है। बेलपत्र अर्पण कर रहे हो तो ध्यान रखें बेलपत्र टूटा हुआ ना होना चाहिए। और बेलपत्र जब अर्पण कर रहे हो तो गाय का घी और शहद लगा करके आपको अर्पण करना है। उसके बाद में एक एक पुष्प और एक एक बेलपत्र आप अर्पण करते जाएंगे। फिर इत्र अर्पण करेंगे। फिर आप भगवान को नैवेद्य अर्पण करेंगे। उसके बाद भगवान के सामने आपको दीपक जलाना है। दीपक जलाने के बाद में ओम नमः शिवाय मंत्र का आपको जाप करना है। यह उपाय इतना प्रभावशाली है, इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। सावन मास का यह सोमवार बहुत बड़ा शुभ योग में पड़ रहा है। ओम नमः शिवाय।